Hello everyone, this is Hitesh Nanwani. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं मेरे आज के इंट्राडे ट्रेड्स। ये एक ट्रेड कॉन्सेप्ट वीडियो है। डेट है ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल, साढ़े बारह बज रहे, मतलब मार्केट अभी भी चल रहा है। सुबह नौ दस बजे तक एक अच्छा प्रॉफिट बुक हो गया था। अभी क्या कितना प्रॉफिट बुक हुआ, कितनी कैपिटल यूज हुई ऑप्शन बाइंग के अंदर, क्या गलतियां हुई हमसे, क्या हमने स्टॉप लॉस लगाया था, कहां पर प्रॉफिट बुकिंग हुई, सारी चीजें हम चार्ट्स के ऊपर चल के भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, यहाँ पर पहले हम चलते हैं एंजल ब्रोकिंग के अकाउंट पे। इधर से इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एंजल ब्रोकिंग अकाउंट को। आप प्रॉफिट देखेंगे इधर ऑलमोस्ट वन लाख का प्रॉफिट आज टच हुआ है इंट्राडे में। एक लाख दो हजार नौ सौ रुपए का यहाँ पर टोटल प्रॉफिट है। तीन ट्रेड है यहाँ पर मेरे। Thirty five thousand six hundred की कॉल में यहाँ पर फिफ्टी थ्री थाउजेंड का प्रॉफिट है। ये फर्स्ट ट्रेड था। सेकंड ट्रेड था thirty six thousand two hundred की कॉल, जिसमें ग्यारह सौ रुपए के प्रॉफिट पर मैंने इसको काट दिया। क्यों काटा? बहुत बड़ा प्रॉफिट इसमें मिल सकता था क्योंकि थर्टी टू लॉट्स थे, मतलब सात सौ से आठ सौ क्वांटिटी थी, तो इसमें एक बड़ा प्रॉफिट मिल सकता था। बट इसको क्यों एग्जिट किया, रीजन बताऊंगा। इसको एग्जिट करने के बाद अगेन थर्ड ट्रेड ले लिया। इसके अंदर थर्टी सिक्स थाउजेंड की कॉल में पहले बीस लॉट ट्रेड किए, अगेन पंद्रह लॉट ट्रेड करके टोटल पैंतीस लॉट ट्रेड किए हैं और यहाँ पर भी forty seven thousand nine hundred fifteen rupees का प्रॉफिट है। ओवरऑल वन लाख का प्रॉफिट है। अभी हम फंड्स के अंदर चले जाते हैं। यहाँ पर कैपिटल कितना हुआ है, एक लाख का प्रॉफिट बनाने के लिए अवेलेबल मार्जिन है टू लाख सिक्सटीन थाउजेंड, मतलब दो लाख सोलह हजार रुपए का यहाँ पर हमने कैपिटल यूज किया है और यहाँ पर हमने एक लाख का प्रॉफिट बनाया है। और इधर टोटल अमाउंट जो अभी हमारा निकल के आ जाएगा बाद में, वो आ जाएगा तीन लाख उन्नीस हजार के आसपास। ठीक है, ट्रेड पोजीशन आप देख सकते हैं जीरो है। ब्लॉक्ड रियलाइज्ड गेन जो आ रहा है यहाँ पे, रिलीज गेन ये आ रहा है एक लाख दो हजार नौ सौ तैंतीस रुपए। तो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट बन गया, दो लाख की कैपिटल पे एक लाख का प्रॉफिट बन गया। ठीक है, अभी थोड़ा सा हम यहाँ पर ऑर्डर्स बुक को भी देख लेंगे, थोड़ा सा आइडेंटिफाई कर लेंगे कि एग्जैक्टली हमने जो ट्रेड लिए हैं वो किस वे में लिए हैं, पहले कौन सा लिया, बाद में कौन सा लिया। इधर से मैं इन पोजीशंस को ओपन करता हूँ, थोड़ा सा रिफ्रेश कर लेते हैं, नेट इश्यूज है। ये हम गए पोजीशंस में। फर्स्ट ट्रेड हमारा था यहाँ पर thirty five thousand six hundred का कॉल, जिसमें फिफ्टी थ्री थाउजेंड का प्रॉफिट आया है। ऑर्डर बुक में चलते हैं हम। देखिए, सबसे पहला trade thirty five thousand six hundred का कॉल, नीचे नीचे यहाँ पर हमने इसको मैं मार्क करके आपको दिखा देता हूँ पेन से। Thirty five thousand six hundred का यहाँ पर ये वाला कॉल है। देखो कैरी फॉरवर्ड में लिया है, आज ही लिया है, मतलब वो ऑर्डर इंट्राडे नहीं है, पोजिशनल ऑर्डर है। फोर फिफ्टी के आसपास बाय किया और बाद में एटीन लॉट लॉट जो है गलती से और ऐड हो गए, जो रिजेक्ट हो गया क्योंकि हमारे पास फंड नहीं था। अट्ठारह लॉट की चार सौ पचास पे बाइंग, हमने इसको काटा पाँच सौ सत्तर पे अट्ठारह लॉट, मतलब इसके अंदर fifty fifty three thousand book हुए। सेकंड ट्रेड यहाँ पर हमारा जो था, इसके अंदर इसको भी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं, पोजीशंस में जाते हैं। सेकंड ट्रेड हमने लिया, ये ग्यारह सौ रुपए वाला जो प्रॉफिट है, अभी इसके अंदर थर्टी टू लॉट्स टोटल trade हुए हैं। छत्तीस दो सौ की कॉल यहाँ पर हमने ली है दो सौ सत्तर पे और टू सेवेंटी टू ओनली दो पॉइंट्स के प्रॉफिट पे हमने इसको यहाँ पर निकाल दिया। दो पॉइंट का भी नहीं आया, वन पॉइंट का प्रॉफिट ऑलमोस्ट, मतलब मान लो कॉस्ट पर हमने इसको एग्जिट किया है। अभी हम यहाँ पर चलते हैं इस ऑर्डर बुक के अंदर। ऑर्डर बुक में देखते हैं छत्तीस हजार दो सौ की जो कॉल हमने ली उसको क्यों एग्जिट किया। Thirty six thousand two hundred की कॉल यहाँ पर मैंने टू सेवेंटी टू की प्राइस पर तीस लॉट लिए, थोड़ा सा नीचे गिर गया था ये, दो सौ चालीस पैंतालीस के आसपास गिर गया था। जो मेरा तिरेपन का Profit चल रहा था वो ऑलमोस्ट थर्टी के आसपास आ गया था। वहां पर भी मुझे लगा मार्केट बाउंस बैक कर सकता है, तो जितना फंड था दो लॉट मैंने टू फोर्टी सिक्स के आसपास और ऐड कर दिए। और जैसे ही अगेन कॉस्ट पर आया ना टू सेवेंटी टू पे मैंने पूरे बत्तीस लॉट एग्जिट कर दिए, क्योंकि मेरा इंट्राडे टारगेट रहता है पचास हजार का। अभी मैंने मॉर्निंग में पचास हजार बुक किए, सेकंड ट्रेड में यहाँ पर बीस पच्चीस हजार का स्टॉप लॉस हिट होने वाला था, बट मुझे लगा कि मार्केट ऊपर जा सकता है, मार्केट वहां से रिवर्स किया। जैसे ही कॉस्ट पे आया टू सेवेंटी टू पे लिया हुआ था ये, यहाँ पर टू फोर्टी सिक्स पे यहाँ पर दो लॉट और डाल दिए, टू सेवेंटी टू पे जैसे ही आया मैंने इसके अंदर कॉस्ट के ऊपर Profit बुक कर लिया। हजार पंद्रह सौ ही मिल रहा है, ठीक है, बट आप एक लॉस नहीं कर रहे हो क्योंकि आप मॉर्निंग में एक बड़ा Profit बना चुके हो। ये बहुत जरूरी चीज है। अगर ये यहाँ पे और नीचे गिरता है, जैसे टू फोर्टी सिक्स के ये नीचे गिरने वाला था, तो यहाँ पर मैं इसको टू फोर्टी के आसपास एग्जिट कर देता। जहां पर भी मैं एवरेज करता हूं अगर किसी पोजीशन को, तो वो एक ऐसी प्राइस होती है जहां पर एक मिनट के अंदर डिसीजन लिया सकता है। अगर मैं टू फोर्टी सिक्स के आसपास ले रहा हूँ, वो टू फिफ्टी से ऊपर नहीं गई, टू फोर्टी से नीचे आ गई, तो मैं पूरी क्वांटिटी एग्जिट कर दूंगा। मतलब दो सौ सत्तर पे खरीदा है, अगर उसको मैं दो सौ पचास पे और एवरेज कर रहा हूं बीस पॉइंट के लॉस के बाद में, तो ये दो सौ पचास पे जहां पर एवरेज कर रहा हूं, यहां पर जो भी कैंडल होगी ना, इस कैंडल के लो में पूरा क्वांटिटी एग्जिट कर दूंगा। जिस कैंडल के ऊपर मुझे लग रहा है कि मार्केट यहां से वापस से ऊपर जा सकता है, मेरी कॉस्ट पर आ सकता है, वहीं पर मैं एवरेज करता हूं उसी कैंडल के लो का स्टॉप लॉस देख के टोटल क्वांटिटी पे, ताकि स्टॉप लॉस छोटा रहे। अगर यहां से रिवर्स लग रहा है कि रिवर्स करेगा तो पूरा Profit जल्दी रिकवर हो जाएगा और Profit भी जल्दी आ जाएगा, ठीक है। क्वांटिटी फंड नहीं था अवेलेबल, इसलिए दो लॉट ही नीचे एवरेज कर पाया, नहीं तो ये ट्रेड भी प्रॉफिटेबल होता। तीसरा ट्रेड हमने यहाँ पर लिया थर्टी सिक्स थाउजेंड की कॉल ऑप्शन। इसमें हमने पहले बीस लॉट ट्रेड किए हैं थ्री एटी फाइव से फोर फोर्टी टू पर, थ्री एटी फाइव पे बाय, फोर फोर्टी टू पर सेल, मतलब करीब करीब तीस हजार रुपए हमने इसमें बुक किए और ऊपर चला गया। फोर फोर्टी टू पे मैंने इसको एग्जिट किया, अगेन इसी में एंट्री ले ली पंद्रह लॉट पे फोर नाइनटी फोर पे, पचास पॉइंट ऊपर महंगा और लिया फोर नाइनटी फोर पे निकाल के अगेन फाइव फोर्टी फोर पे, मतलब ये आ गए पचास पॉइंट, यहाँ पर ये आ गए करीब साठ पॉइंट, एक सौ दस पॉइंट इसमें भी आ गए बीस लॉट के हिसाब से, ठीक है। पहले बीस लॉट ट्रेड हुआ, बाद में पंद्रह लॉट ट्रेड हुआ है। तो ऐसे करके यहाँ पर हमारा एक लाख का Profit बन गया। क्या होता है कि पहले ट्रेड में अगर आपके पास Profit आ जाता है ना, तो आप उसी को रिस्क में लगाते लगाते एक बड़ा Profit बना सकते हो। मॉर्निंग का पहला ट्रेड सही गया, fifty thousand fifty three thousand का Profit बुक हुआ, तो बाद में सारे ट्रेड सही होते चले गए। यही लॉजिक होता है कि Profit आने के बाद हमारी साइकोलॉजी क्या होती है और लॉस आने के बाद वही साइकोलॉजी हमारी सारी बिगड़ जाती है और हम बड़े लॉसेस ले लेते हैं। अभी हम यहाँ पर पोजीशंस आपने देख ली, हम चार्ट्स के ऊपर चल के थोड़ा सा पोजीशंस को समझेंगे। यहाँ पर हम चलते हैं Banknifty के चार्ट पे। Banknifty को मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। सबसे पहले सिंपल लॉजिक की मॉर्निंग में खुलती बाय करने का क्या रीजन था। यहाँ पर वन डे कैंडल में आप चलेंगे, वन डे कैंडल में Banknifty को देखो, यहाँ पर एक गैप डाउन आया, पर यहाँ पर जितने लोग ऑलरेडी स्टूडेंट हैं या जो नहीं भी हैं उन सबको पता होगा कि सी पी आर जो होता है एक इंडिकेटर होता है पिवोट पॉइंट। अभी इसके अंदर सी पी आर पे यहाँ पर ये जो टॉप सी पी आर लाइन थी, मार्केट इसके आसपास खुला और वन शॉट में नीचे निकल गया। वन डे कैंडल में अगर आप देखेंगे सी पी आर का जो कॉन्सेप्ट है ना वो बहुत स्ट्रॉन्ग कॉन्सेप्ट है, उसको कोर्स के अंदर काफी अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है, पर कोर्स को साइड में रखते हैं अपन। यहाँ पर सिंपली आप देखो कि इधर thirty five thousand five hundred के आसपास प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग भी आपको एक सपोर्ट दिख रहा होगा। अगर आप चार्ट्स को वन डे कैंडल में थोड़ा सा और जूम आउट करते हो तो यहाँ पर भी आपको thirty five thousand five hundred के आसपास इधर भी कहीं काफी सारे सपोर्ट दिख रहे होंगे। तो मार्केट गैप डाउन खुला, ऑलरेडी गिरावट आई, thirty five thousand five hundred mark कर लेते हैं इसको हम। यहाँ पर यहाँ पर हमारे पास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जहां से मार्केट सपोर्ट ले सकता है वन परसेंट की गिरावट के बाद। एक और लॉजिक कि यहां से देखो, इधर से लेकर जब thirty two thousand one hundred, यहां से लेकर मार्केट ने जब थर्टी टू थाउजेंड से थर्टी नाइन थाउजेंड इतनी बड़ी मोमेंटम की, तो कितने पॉइंट की मोमेंटम हो गई ये ऑलमोस्ट सेवन थाउजेंड पॉइंट की मूवमेंट हो गई, ठीक है। अभी थर्टी नाइन से नीचे थर्टी फाइव फाइव फिफ्टी तक साढ़े तीन हजार पॉइंट के बाद में मैं इंट्राडे में एक छोटा सा रिवर्सल देख रहा हूं। मार्केट ने एक बड़ा मोमेंटम दिया था थर्टी टू थाउजेंड से थर्टी नाइन थाउजेंड, कितना पॉइंट का मोमेंटम हो गया सेवन थाउजेंड का। अभी सेवन थाउजेंड पॉइंट का जो रिट्रेसमेंट होता है वो तीस परसेंट कैलकुलेट निकल के आता है, तीस परसेंट के बाद में होता है पचास परसेंट। तो रिट्रेसमेंट पहले तीस पैंतीस परसेंट आया, उसके बाद में थोड़ा सा मार्केट ऊपर गया फिर गिरा, तो फिफ्टी परसेंट रिट्रेसमेंट हो जाती है पैंतीस सौ पॉइंट के बाद में। और थर्टी नाइन थाउजेंड से नीचे आप पैंतीस सौ पॉइंट काउंट करते हो, थर्टी फाइव हंड्रेड पॉइंट, ये जो सेवन हंड्रेड पॉइंट का मोमेंटम आया इसका फिफ्टी परसेंट काउंट करते हो तो एक रिवर्सल पॉइंट निकल के आता है thirty five thousand five hundred. Thirty five thousand five hundred से यही मेरा एक बुलिश ट्रेड प्लान था। ये ट्रेड प्लानिंग हो गई कि पैंतीस पांच सौ पे मार्केट थोड़ा सा गैप डाउन ओपन हो रहा है, पैंतीस पांच सौ के आसपास एक सपोर्ट बन सकता है, वहां पर कोई सिग्नल मिला तो इंट्राडे में अच्छी बाइंग आ सकती है। अभी यही पैंतीस पांच सौ के आसपास हम यहाँ पर चलेंगे, वन डे की कैंडल आज की निकालेंगे कि एंट्री हमने पहली कॉल में कहां पर ली। फर्स्ट कॉल की एंट्री यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं तो Banknifty में आप देखोगे मार्केट ओपन हुआ पैंतीस आठ सौ के आसपास। मैंने आपको कहा कि मेरा व्यू है डेली कैंडल के अंदर मार्केट पैंतीस पांच सौ के आसपास सपोर्ट ले सकता है। एक मिनट का टाइम फ्रेम देख रहा हूं मैं यहाँ पे। ये इतनी अग्रेसिव ट्रेडिंग है ना कि एक्सपीरियंस ट्रेडर ही ट्राई करना, जिनको एक दो साल ऑप्शन ट्रेडिंग में हो चुके हैं, बिगिनर्स बिल्कुल ट्राई मत करना। पैंतीस आठ सौ के आसपास मार्केट ओपन हुआ, नीचे गिरा, पैंतीस पांच सौ बीस का लो लगाया, एग्जैक्टली जहां पर हमारा सपोर्ट था, पंद्रह बीस पॉइंट पहले ही सपोर्ट लगा लिया। सेम कैंडल में यहां पर एक विक बन गई, बहुत बड़ी विक बन गई, तो मतलब पैंतीस पांच सौ पे मार्केट रिजेक्ट हो रहा है। अब यहां पर ये थोड़ा सा और ऊपर आके इसी कैंडल में वन मिनट कैंडल में ऊपर आके नीचे डबल बॉटम बना के जाता तो एक अच्छा ट्रेड मिलता, पर यहीं पर एक अच्छी एंट्री के लिए पांच मिनट वेट करना पड़ा। क्यों? क्योंकि आप देखो मार्केट ने एक ही बॉटम लगाया पैंतीस पांच सौ पे, उसके बाद डायरेक्टली ऊपर जाने लगा, सेकंड बॉटम लगा ही नहीं है। पर सेकंड बॉटम नहीं लगा तो क्या हुआ, वन मिनट टाइम फ्रेम में यहाँ पर तीन मिनट की ओनली एक रेंज बनी, तीन कैंडलें एक ही रेंज में ट्रेड हुई और जैसे ही इसका ब्रेकआउट आया तीन कैंडल्स का वन मिनट टाइम फ्रेम में, यहां पर मेरा ट्रेड टॉप पर एग्जिट। पहला ट्रेड थर्टी फाइव थाउजेंड six hundred की कॉल, ठीक है। ये एक ट्रेड था कि भाई यहाँ पर हमें बॉटम नहीं मिला है। पहली बात, हमारे पास एक ऐसा लेवल है जहां पर हम बाइंग प्लान कर रहे हैं थर्टी फाइव थाउजेंड फाइव hundred पे। दो तीन लॉजिक थे, मैंने आपको बताया क्यों बाइंग कर रहे हैं। उसके बाद क्या यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है, नहीं बन रहा है। मार्केट एक ही बार थर्टी फाइव फाइव हंड्रेड से रिजेक्ट हो गया तो एक अच्छी एंट्री नहीं मिल रही है। पर जब मार्केट ऊपर जा रहा है, अगर मार्केट बीच में कंसोलिडेट करके जा रहा है स्मॉल या लॉन्गर टाइम फ्रेम में, तो हम वहां पर एक एंट्री लेते हैं। तीन मिनट के लिए मार्केट छोटा सा साइडवेज हुआ, एक रेंज में हुआ, और जैसे इसका यहाँ पर ब्रेकआउट आया तीन मिनट के बाद में मैंने यहाँ पर इसको ट्रेड किया। थर्टी फाइव सिक्स हंड्रेड की कॉल में अट्ठारह लॉट्स के साथ हमें काफी अच्छा Profit हुआ। अभी सेकंड ट्रेड जब यहाँ पर मैंने लिया था ना छत्तीस दो सौ की कॉल, उसको लेने की मैं आपको एक वजह बताता हूँ। वन मिनट टाइम फ्रेम में अगर आप चलेंगे ना तो यहाँ पर मैंने Profit बुक किया, मार्केट ने मोमेंटम करी, इधर साइडवेज हुआ, यहाँ पर अगेन मार्केट जो है इधर से ऊपर जाने लगा और मुझे लगा कि यहाँ पर ये छोटी सी एक ट्रेंड लाइन आ रही है, ये ट्रेंड लाइन यहाँ पर ब्रेक हो रही है और मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा। मार्केट जैसे ही यहाँ से ऊपर निकला, मैंने बाय करी छत्तीस दो सौ की कॉल तीस लॉट, ठीक है, तीस लॉट बाय किए, मार्केट वापस यहाँ पर नीचे आ गया। मैंने यहाँ पर थोड़ी सी गलती कर दी, ये एक रिटेस्ट हो सकता था पर रिटेस्ट के आसपास मैं एग्जिट कर गया। टू सेवेंटी की प्राइस पर बाय की हुई कॉल यहाँ पर मैंने एग्जिट कर दी। टू फोर्टी सिक्स पे आई थी, टू फोर्टी सिक्स से वापस टू सेवेंटी टू पे आई, तो मैंने यहाँ पर इसको एग्जिट कर दिया कॉस्ट पे के पास आते। क्यों? क्योंकि आपके पास जब एक फिफ्टी थ्री थाउजेंड का Profit होता है ना और सेकंड ट्रेड में आप गलत हो जाते हो, आपका Profit गिर के तीस हजार हो जाता है, आप थोड़ा सा पैनिक में आ जाते हो, चीजें गड़बड़ाने लगती है, आपको लगता है कि ये Profit मैंने सुबह बनाया, ओवर ट्रेडिंग के कारण मैंने सारा Profit मैं खत्म ना कर दूं, इसलिए एक बार तो कॉस्ट पे आया तो मैं वापस फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री पे निकल जाऊं। यही आज एग्जैक्टली मैंने भी गलती कर दी। यहाँ पर करीब मैंने इसको बाय किया, ट्रेंड लाइन के ऊपर ब्रेक होते ऊपर गया, थोड़ा सा नीचे आके रिटेस्ट होके वापस ऊपर निकलने वाला था, मैंने यहाँ पर अगेन कॉस्ट पे एग्जिट कर दिया टू सेवेंटी टू पे और ये यहाँ से ऊपर निकलना स्टार्ट हो गया। पर जैसे ही इसने यहाँ पर ये कल के जो यहाँ पर रेजिस्टेंस पॉइंट थे थर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास, इसके ऊपर थर्टी फाइव नाइन फिफ्टी के ऊपर जैसे ये सस्टेन किया, अगेन मैंने thirty six at the money की कॉल ली, इसमें यहां पर फिर से ट्रेड करके दो छोटे छोटे स्कैल्पिंग ट्रेड लेके वापस से Profit बना लिया। तो ये कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा कि देखो कहीं भी आप गलत होते हो ना तो आप जल्दी निकलो। यहां पर मैंने एक ट्रेड लिया, अगर मैं इसको यहां पर बुक नहीं करता, इधर विक्स बन रही थी, मैं कम Profit लेता, फिफ्टी थ्री थाउजेंड नहीं ले पाता। उसके बाद में आप देखेंगे इधर आके बॉटम को पकड़ता, बॉटम को पकड़ के अगर स्टॉप लॉस थोड़ा सा भी हिट होता वापस मैं सेम जगह पर आ जाता, क्योंकि क्वांटिटी सेम है। अगेन यहाँ पर इधर ऊपर लेने के बाद में जब ये इधर नीचे आया तो एक मिनट की दो कैंडल के अंदर ही करीब करीब पच्चीस हजार का Profit कम हो गया, क्योंकि क्वांटिटी हैवी थी और मैं आउट ऑफ the money छत्तीस दो सौ पे ट्रेड कर रहा हूं तो डी के ज्यादा आ रहा है। दो सौ सत्तर पे लीवी कॉल दो सौ चालीस पे गिर गई, जबकि Banknifty इतनी सी रेंज में यहां पर गिरा ओनली ट्वेंटी थर्टी पॉइंट्स। तो तीस पॉइंट Banknifty के गिरने से पच्चीस पॉइंट कॉल भी गिर गई। क्यों? क्योंकि मैं आउट ऑफ the money में बैठा हूं, ये गलती हुई, ठीक है। दूसरी गलती हुई कि रीटेस्ट को जो यहाँ पर ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट डाउन आया, ये रीटेस्ट होके ऊपर जा सकता था, रीटेस्ट में हम एग्जिट कर गए कि कहीं मार्केट में हमारा लॉस ज्यादा नहीं बढ़ जाए। जैसे ही तिरेपन से थर्टी गिरा, थर्टी थाउजेंड से वापस फिफ्टी थ्री पे Profit आया, हम निकल गए। पर वही समझदारी दिखाते हुए जब ये लेवल ब्रेक हो गया, इसके ऊपर हमने एक और ट्रेड लिया, दस पंद्रह हजार का स्टॉप लॉस देके पहले बीस लॉट लिए, साठ पॉइंट उठाए, वापस थोड़ा नीचे आया तो यहाँ पर फिर से पंद्रह पॉइंट लिए, वापस से तीस चालीस पचास पॉइंट उठाए, अगेन यहाँ पर टॉप पे डबल टॉप पे बुक करके हमने वन लाख की टोटल Profit पे अपने ट्रेड को क्लोज किया। साइकोलॉजी देख रहे हो आप कहीं ना कहीं कि मार्केट सीधा सीधा भाग रहा है, पर इसके बीच में भी मार्केट कितना पैनिक देता है। अभी मैंने थर्टी फाइव सिक्स हंड्रेड की जो कॉल ली थी ना, थर्टी फाइव सिक्स हंड्रेड की कॉल, इसका हाई देखते हैं कितना लगा है। सुबह ये ली थी फिफ्टी थाउजेंड Profit में था, इसको शांति से बस रख लेता ना, बैठ जाता चुपचाप, तो भी बड़ा Profit होता। क्यों? मैंने ली थी इसको फोर फिफ्टी के आसपास, मैंने आपको ऑर्डर्स दिखा, पहला ट्रेड फोर फिफ्टी के आसपास यहाँ पर मैंने लिए थे eighteen lots into twenty five quantity, ठीक है, चार सौ पचास क्वांटिटी हो जाती है, फोर फिफ्टी के आसपास मैंने इसको ली थी। अभी फोर फिफ्टी से ये गई है यहाँ पर एट फिफ्टी तक, कितना एट फिफ्टी तक, कितने पॉइंट Profit हो गया, चार सौ पचास से आठ सौ पचास कितना हो गया, करीब करीब यहाँ पर हो गया चार सौ point profit. चार सौ पॉइंट Profit इंटू चार सौ पचास क्वांटिटी कितनी हो गई, करीब करीब एक लाख पिचहत्तर हजार का Profit हो गया। सिर्फ एक ट्रेड को होल्ड कर लेते तो भी one lakh seventy five thousand बना लेते, पर हम नहीं कर पाते। Option Trading ऐसा ही है, आपको कुछ ना कुछ लेके निकलना पड़ता है, मोमेंटम कैप्चर करनी पड़ती है। आप इंट्राडे के अंदर जब भी आप ये सोच के चलोगे ना कि पूरी इंट्राडे की मूवमेंट मेरे को कैप्चर करनी है, आप कुछ भी नहीं उठा पाओगे। जितनी आपने कैप्चर करी है वो पूरी भी आप लॉस कर दोगे। इससे बढ़िया अपने टारगेट्स लो, टारगेट्स लेके मार्केट को बंद करो। जैसे मेरा एक लाख का Profit आ चुका है, अभी पता है ना सी पी आर के पास में मार्केट रिजेक्ट होगा, नीचे गिरेगा, वापस से ये गैप फिल हो चुका है, अभी मार्केट बड़ी गिरावट दिखा सकता है, मैं फ्री हूँ। एक लाख बन चुका है, पचास हजार का टारगेट होता है इंट्राडे में, दो ढाई लाख के कैपिटल पे वन लाख Profit बन चुका है, मैं फ्री हूँ, मैं सिस्टम ऑलरेडी मेरी तरफ से बंद कर चुका हूँ। दस बजे Profit आ गया था, उसके बाद में आप देखो मार्केट कंप्लीटली साइडवेज चल रहा है, कोई ट्रेड नहीं लिया है। तो ये सारी चीजें एक्सपीरियंस के साथ में आती है, फिर भी आपको छोटी छोटी चीजें समझ के चलनी पड़ती है। मेन है साइकोलॉजी की, Profit आ रहा है सिस्टम बंद करो, एक लिमिटेड लॉस आ चुका है सिस्टम बंद करो, जब तक टारगेट या स्टॉप लॉस टोटल जो दिन का है, अमाउंट वाइज हो गया, परसेंटेज वाइज हो गया, जो दिन का टारगेट और स्टॉप लॉस है, अगर वो जब तक हिट नहीं हो रहा तब तक आप ट्रेडिंग कर सकते हो इंट्राडे में। बाकी पूरी मोमेंटम को कैप्चर करोगे। अभी लग रहा है किसी को कि यहाँ से मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके और ऊपर आ जाएगा, ये सात सौ की कॉल नौ सौ हो जाएगी, कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाएगी। पहला ट्रेड सही गया, सेकंड ट्रेड कॉस्ट पर निकल गया, थर्ड ट्रेड फिर से सही गया सेम कॉल के अंदर, फोर्थ ट्रेड वापस से सही गया। अभी मैं ट्राई करूंगा फिफ्थ कॉल वापस से ले लूं, एक लाख का डेढ़ लाख बना लूं, तो वो गलत हो जाएगा, ओवर कॉन्फिडेंस आ जाएगा। ठीक है, I hope आप ट्रेड कॉन्सेप्ट समझे होंगे, कैसे क्यों कितना ट्रेड किया, क्या Profit बना, फिफ्टी परसेंट हमने आज कैपिटल के ऊपर निकाला, लॉजिक मैंने आपको बताया। I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा। If you like this video please click on like button and subscribe the channel. Thank you.